चाय बेचते बेचते आज देश बेच रहे हैं। पूरे संपत्ति को उन्होंने नीलाम कर दिया। क्या छोड़ा है देश का? सब अडानी अंबानी के लिए कर रहे हैं। मोदी जी बौखला करके भाषण दे रहे थे मध्य प्रदेश में, वो भाषण अजीब लग रहा था और धमकी दे रहे थे पूरे देश के विपक्षी लोगों को, डरा रहे थे। वो अपने भाषा में डरा रहे थे कि आप संभल जाइए, नहीं तो जेल जाना पड़ेगा। मैं आने वाले दिनों में दो ही के बीच लड़ाई है, लोकशाही, राजशाही। जिसको राजशाही के साथ खड़ा होना है उधर जाएगा, जिसको लोकशाही के साथ खड़ा होना है इधर आएगा। और
नमस्कार, मेरा नाम प्रेम है और आप Live Cities देख रहे हैं। देखिए, विपक्षी एकता की बैठक बिहार में हुई, पटना में हुआ, संपन्न हुआ, पर अब जो एनडीए के लोग हैं वो कहीं ना कहीं विपक्षी एकता पे आवाज़ उठा रहे हैं, कह रहे हैं कि जैसे जैसे बैठक होगी वैसे वैसे नेता हैं वो बिखरते जाएंगे। बात करने के लिए हमारे साथ CPI ML के विधायक अमरजीत कुशवाहा हैं। सर, जिस तरीके से बैठक हुआ और अब जो एनडीए के लोग हैं वो कह रहे हैं जैसे जैसे बैठक होगा लोग बिखरते चले जाएंगे।
<clears throat> ऐसा नहीं है, वो लोग अपना देखें। हमारा पूरा का पूरा बैठक सफल रहा है और आने वाले दिनों में और इंटैक्ट होगा। और आने वाले दिनों में 24 में हम लोग भाजपा को देश के गद्दी से उखाड़ करके फेंक देंगे, इसमें कोई शक नहीं है। क्योंकि ये बैठक जो हुआ है, यह साफ-साफ समझने की ज़रूरत है कि देश के जनता में बड़ी विरोध है, व्यापक विरोध है मोदी के लेकर के। मोदी जी जिस तरीके से इस देश में लोकतंत्र को ख़त्म करते हुए और राजशाही कायम करने की कोशिश कर रहे हैं, ये देश की जनता को मंजूर नहीं है। और यहीं तक नहीं, हम लोग ये भी देख रहे हैं कि महंगाई के रूप में जनता का कमर टूट रहा है, तबाह है। बेरोजगार नौजवान को जो वादा किए थे कि 2 करोड़ नौकरी देंगे, आज नौजवान सड़कों पर आ गया है। आज नौजवानों को 4 साल का सेना में नौकरी देने की बात जो हो रही है अग्निपथ योजना से, आपने देखा पटना के सड़कों पर कितना बड़ा आंदोलन हुआ, देश के अंदर भी आंदोलन हुआ। तो ये सब लोग विरोध में हैं और जनता की व्यापक एकता जब बन रही है, उसी का प्रतिबिंब है कि विपक्षी एकता बन रहा है। तो इसलिए विपक्षी एकता एकदम बिल्कुल ठीक-ठाक रहेगा। आने वाले दिनों में मोदी को हम डिफीट करेंगे, इसमें कोई शक नहीं।
नहीं, वो तो लालू जी ने कह दिया कि हम फिट हो गए, मोदी जी को भी फिट कर देंगे। पर जिस तरीके से बैठक हुई, बैठक के बाद अरविंद केजरीवाल जो तमाम लोगों का प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ उसमें नहीं दिखे, और जो जीतन राम मांझी कभी आप लोगों के साथ हुआ करते थे, उनके पुत्र हैं, वो अब कह रहे हैं कि जैसे जैसे बैठक हो वैसे वैसे विपक्ष बिखरता चला जाएगा।
अब उनको जीतन राम मांझी के बेटे जी, बेटों की जो बात करते हैं तो उनको मांझी जी को हम क्या कहेंगे <laughs> उनके बारे में तो कहना बहुत मुश्किल है। एक सम्मानीय नेता है मांझी जी, लेकिन हमने सुना है कि कुछ डील हुआ है और बड़ी आकांक्षा है। तो जब इतना बड़ा जिसका आकांक्षा हो जाएगा तो स्वाभाविक है कि नहीं रह सकता है, तो उनसे कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, बिल्कुल कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। कुछ लोग आएंगे जाएंगे, लेकिन यह सच्चाई है कि देश की जनता मोदी के खिलाफ जब खड़ी हो रही है, आने वाले दिनों में दो ही के बीच लड़ाई है, लोकशाही राजशाही। जिसको राजशाही के साथ खड़ा होना है उधर जाएगा, जिसको लोकशाही के साथ खड़ा होना है इधर आएगा। और पूरे देश की जनता, व्यापक जनता लोकतंत्र के पक्ष में खड़ी होगी, महंगाई के खिलाफ खड़ी होगी, नौजवानों को रोजगार के लिए खड़ी होगी, किसानों को बचाने के लिए खड़ी होगी। आपको याद होगा कि जब इस देश के किसान दिल्ली में जा रहे थे, मोदी जी ने एक कानून बनाया था, जिस कानून को पूरा देश के किसान काला कानून कह रहे थे और कह रहे थे कि ये कानून जो है वापस ले लीजिए। मोदी जी सुनने को तैयार नहीं थे। किसानों ने ठान लिया, करीब एक साल तक डट गए लोग दिल्ली के ये क्या कहते हैं बॉर्डर पर। और आपने देखा इन लोगों ने क्या नहीं किया, सब लोगों को याद है किसानों के साथ जिस तरह से दुर्व्यवहार किया गया, उन्हें आतंकवादी कहा गया, उन्हें देशद्रोही कहा गया, उन पर मुकदमा ठोका गया, उनको डराया गया, धमकाया गया, सड़कों पर कील नुकीले नुकीले कील लगा दिया गया कि दिल्ली की ओर प्रवेश न करें। और एक बार तो ऐसा स्थिति हो गया कि एक मंत्री के बेटा उनके प्रदर्शन पर गाड़ियां भी चढ़ा दी, जिसमें सात आठ लोग शहाद का शहादत हो गई। कुल सात सौ से ज़्यादा लोगों ने जान दिया, लेकिन मोदी को झुका करके ही दम लिया। तो यह देश है, लोकतंत्र पसंद करता है, किसानों का देश है जो अन्न पैदा करता है। सब लोगों को याद है कि आपने क्या क्या कहा था। और इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आज के समय में मैं बोलो बता रहे, इस समय देश की एकता, बड़ी एकता की ज़रूरत है, विपक्षी एकता की ज़रूरत है।
नहीं, वो आप लोग बोल रहे हैं कि
अगर ये नहीं होगा तो लोकतंत्र देश में नहीं बचेगा। अगर जो लोग उधर जाएंगे उनको इतिहास भी माफ़ नहीं करेगा।
नहीं, आपने बोला कि जो उन्होंने काम किया नहीं किया, पर मोदी कैबिनेट के जो तमाम मंत्री हैं वो लोग घर घर जा रहे हैं, लोगों के घर में जा रहे हैं, अपने क्षेत्र में जा रहे हैं। और मोदी के नौ साल के जो भी कार्यकाल है वो बाकायदा लोगों को समझा रहे हैं कि क्या क्या प्रधानमंत्री ने किए हैं।
हाँ, नौ साल बेमिसाल कह रहे हैं, ये हम लोग भी सुन रहे हैं, लेकिन जनता के लिए नौ साल बर्बादियों का काल है। पूरा जनता कह रही है।
ये तो आप ना बोल रहे हैं,
किसान कह रहे हैं, नौजवान कह रहे हैं, महिलाएँ कह रही हैं। अब बताइए कि हमारे देश की महिलाओं का इज्जत लूटता है। हमने देखा कि देश की लड़कियाँ, पहलवान लड़कियाँ जो एथलेटिक्स में खेल करके पूरे दुनिया में अपना और देश का नाम रोशन करती है, जिससे खुद गर्वान्वित होते हैं मोदी जी, बोलते रहते हैं कि हमारे देश की लड़कियाँ मॉडल जीत के लाई हैं। और आप पूछिए, वो अपनी इज्जत की गुहार कर रही थी, जंतर मंतर पर महीनों महीनों धरना दी और वो अपने एक भाजपा, अपने एक जो है एमपी को, भ्रष्ट एमपी को, माफिया एमपी को, जो महिला लड़कियों का यौन शोषण किया था, उसको बचाने के लिए अपनी पूरी ताकत झोंक दिया और अंततः बचाया, जबकि सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर मुकदमा उन पर दर्ज हुआ था। क्या कार्रवाई हुआ, लोग नहीं देख रहे हैं। क्या क्या कहा जाए। आप बताइए, देश के प्रधान जो सब पद है, महामहिम राष्ट्रपति महोदया, जो हमारे देश की एक आदिवासी महिला के रूप में उस पद को सम्मानित कर रही है। आप खुद कह रहे थे मोदी जी कि हमने, भाजपा के लोग कह रहे थे हमने महिला को सम्मान दिया, हमने एक आदिवासी को सम्मान दिया। आदिवासी को सम्मान दिया कि नहीं, महिला को सम्मान दिया कि नहीं, बात ही छोड़ दीजिए। लेकिन उस पद जो देश का प्रधान पद होता है महामहिम का, उस पद का अपमान इन्होंने नहीं किया, उस महिला का अपमान नहीं किया।
आप लोग
तो लोग देख नहीं रहे हैं, इसलिए
लोग देख रहे हैं, पर कहीं ना कहीं कर रहे हैं कि लोग आरोप लगा रहे हैं, हम पर लगाने दीजिए, पर पहली बार भी जीत कर आए और दूसरी बार भी जीते, तीसरी बार भी लोग बीजेपी के ही साथ हैं और बीजेपी की सरकार बनेगी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीसरी बार शपथ लेंगे।
तो ये तो उनका कहना है, तो ये उनका कहना है, कह ही सकते हैं।
दूसरी बार भी कहे थे, पर वो लोग
कौन कहता है कि हम हार जाएंगे?
हाँ, तो कह रहे हैं तो क्या हारेंगे?
ये तो कह रहे हैं, वो तो वो तो गए थे कर्नाटक में भी जीतने के लिए, बजरंग बली का नारा दे करके जीतना चाह रहे थे ना, लेकिन जनता ने बता दिया कि अब आपकी ज़रूरत नहीं है, उल्टी गिनती शुरू हो गई। आप चार पांच राज्यों में चुनाव हो रहा है, वहाँ भी देख लेंगे। तो ये वो लोग कहेंगे, भाजपा क्यों नहीं कहेगी कि हम जीतेंगे। आप बताइए कि लोग पुलवामा नहीं देखा है, किस तरीके से हमारे देश के जवान जहाज़ के बिना सड़क से भेजे जाते हैं, चार महीने तक फाइल पेंडिंग में डाल दी जाती है। क्या योजना थी? ये बैठ के शूटिंग करा रहे हैं, नौजवान मारा जा रहा है, जवान मारा जा रहा है, जो देश के सीमा पर जाकर अपना जान गंवाता है। हमारे घर का बेटा है ना, किसान का बेटा है ना, मोदी के घर का नहीं ना है। वो झूठ बोलते हैं कि चाय बेचते थे। अगर सच में यह बात है तो आज वो देश बेच रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है। देश के सारे संपत्ति को नीलाम कर दिया, अडानी अंबानी, बिल्कुल चाय बेचते बेचते आज देश बेच रहे हैं, पूरे संपत्ति को उन्होंने नीलाम कर दिया।
यानी कल तक चाय बेच रहे थे, आप देश बेच रहे हैं।
क्या छोड़ा है देश का, सब अडानी अंबानी के लिए कर रहे हैं।
अपने इस दोस्त को बचाने के लिए तो यहाँ तक उतर गए कि इतने बड़े नेता जो देश के विपक्ष में बैठे हुए राहुल गांधी थे, माने पूरा देश इसका निंदा कर रहा है, उनको सदस्यता तक खारिज इन लोगों ने करवा दिया। पूरे सीबीआई और ईडी का इन लोगों ने इस्तेमाल किया और अपने विपक्षी को डरा रहे। हम तो देखें कि विपक्षी एकता के बैठक के बाद मोदी जी बौखला करके भाषण दे रहे थे मध्य प्रदेश में, वो भाषण अजीब लग रहा था और धमकी दे रहे थे पूरे देश के विपक्षी लोगों को, डरा रहे थे। वो अपने भाषा में डरा रहे थे कि आप संभल जाइए नहीं तो जेल जाना पड़ेगा। मैं कह रहा हूँ आप मालिक नहीं हैं, हिंदुस्तान की जनता मालिक है और आने दीजिए 24 में यह तय होगा कि वो लोग जेल जाएंगे कि कौन जेल जाएगा। मैं कह रहा हूं कि आपने देश को लूटा है और अडानी को छूट दिया है लूट लेने का। आप बड़ा घोटाला जो हुआ था जिसके बारे में राहुल गांधी जी उठाए थे, उसकी जांच आपने संयुक्त संसदीय समिति से नहीं कराई है। आज भी लोग ये पूछ रहे हैं, आज भी लोग हिसाब मांग रहे हैं कि हमारे 40 जवान जो मारे गए उनके बारे में आपका 4 साल में क्या रिपोर्ट है, कैसे आरडीएक्स पहुंचा, क्यों जहाज नहीं दी गई, ये जवाब दीजिए ना। मोदी जी के पास है, वो भाजपा के लोग बोलेंगे, क्यों नहीं बोलेंगे? वो तो बोलते ही है कि तो पूरा देश में कह रहे हैं कि विपक्षे को हम खत्म कर देंगे, अकेल शासन चलाएंगे। वो कह रहे हैं पहले कांग्रेस मुक्त, अब उनके एक नेता नड्डा जी आए तो पटना में बोले कि सारे क्षेत्रीय दल समाप्त कर देंगे। अब तो वो लोग बोल रहे हैं कि पूरा देश में विपक्षी नहीं रहेगा, अकेले राज करेंगे। तो राजतंत्र लाना चाहते हो, कुछ भी बोल देंगे। बोले देश के जनता को विचार करना है और मुझे लगता है कि देश की जनता सोचने लगी है, नौजवान सोच रहे हैं, महिलाएं सोच रही है, किसान सोच रहे हैं और 24 में एक बड़ी एकता बनेगी। और जो लोग उधर जाएंगे, मैं कह रहा हूं, पछताएंगे। और जो लोग लोकशाही के साथ, विपक्षी एकता के साथ खड़े होंगे, वो चाहे कोई भी हो, जनता उन्हीं के साथ खड़ी होगी और इतिहास जो उधर जाएंगे उनको माफ़ नहीं करेगा।
चलिए, माले के विधायक थे CPI ML के, क्या कुछ कह रहे थे वो आपने सुना, पर बीजेपी को सुना रहे हैं, मोदी को सुना रहे हैं कि किस तरीके से उन्होंने देश को ठगा है। देखिए क्या कुछ कह रहे थे प्रधानमंत्री को लेकर, वो आपने सुना। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहे लाइव के साथ। धन्यवाद।